लगभग पाँच महीने बाद Team India खेलेगी टेस्ट मुकाबला, वो भी साउथ अफ्रीका के खिलाफ, साउथ अफ्रीका की सरजमी पर। सुपर स्पोर्ट्स पार्क सेंचुरियन में होगा पहला टेस्ट मुकाबला दोस्तों। और Rohit Sharma Press Conference attend करने आए टेस्ट मुकाबला शुरू होने से एक दिन पहले, यानी 25 दिसंबर को। और काफी अहम मुद्दों पर बात करी Rohit Sharma ने प्रेस कॉन्फ्रेंस पे, जैसे कि कंडीशंस कैसे होने वाली हैं सेंचुरियन की, साथ ही साथ ग्यारह पर भी उन्होंने कुछ बोला, यानी कि प्लेइंग इलेवन जो उतरने वाली है उस पर बहुत कुछ बोला, पिच के बारे में बहुत बोला, के एल राहुल के बारे में भी काफी उन्होंने बातें करी और वर्ल्ड कप के बारे में भी उन्होंने बात करी, जो कि भारत को हार मिली थी World Cup 2023 में फाइनल में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ। सबसे पहले कंडीशंस की बात करते हैं तो उन्होंने साउथ अफ्रीका की कंडीशन स्पेशली सेंचुरियन के बारे में बोला। उन्होंने कहा कि हाँ जरूर मुश्किल होती है, अगर आप इंग्लैंड की कंडीशन की बात करें, आप ऑस्ट्रेलिया की कंडीशन की बात करें तो साउथ अफ्रीका सबसे अलग कंडीशन होती है और बल्लेबाजी के लिए काफी मुश्किल रहती है। पर लेकिन हमारा काम यही है कि सेट होना वहां पर और सेट होकर मौके को बुनना कि किस तरीके से गेम हम अपनी तरफ खींच सकते हैं। पर लेकिन पिच की बात करें, जो Rohit Sharma ने पिच के बारे में बोला है वो ये बोला है कि एक तो जबरदस्त तरीके से यहां पर आपको बाउंस देखने को मिलेगा और बल्लेबाजों को बाउंस के हिसाब से एडजस्ट करना होगा अपने आप को। शॉट सिलेक्शन पे Rohit Sharma ने जोर दिया, ये दो जो लफ्ज कहे Rohit Sharma ने, शॉट सिलेक्शन, इन दोनों पे बहुत जोर दिया। उन्होंने कहा कि बल्लेबाजों को शॉट सिलेक्शन बहुत अच्छा करना पड़ेगा और शॉट सिलेक्शन अगर उनका अच्छा नहीं हुआ तो उनको खामियाजा भुगतना पड़ सकता है। और साथ ही साथ युवा जोश के बारे में भी उन्होंने बोला, जैसे कि यशस्वी जायसवाल हो गए, शुभमन गिल भी पहली बार साउथ अफ्रीका में खेलने जा रहे हैं तो उनके लिए भी एक नया जो है एक्सपीरियंस रहेगा। साथ ही साथ बाकी युवा बल्लेबाजों के बारे में भी उन्होंने बोला, जो टीम सेटअप का हिस्सा, उन्होंने बोला कि ठीक है जोश तो नजर आ रहा है और काफी ज्यादा अच्छे इंटेंट में नजर आ रहे हैं सबके सब युवा बल्लेबाज, पर लेकिन साथ ही साथ जो साथ में एक्सपीरियंस बल्लेबाज है उनको लगातार उनको सिखाते रहना है और एक्सपीरियंस उनको देते रहना है। तो Rohit Sharma ने एक इंपॉर्टेंट बात भी यही बोल दी। और युवा युवाओं के बारे में या कह सकते हो युवा बल्लेबाजों के बारे में Rohit Sharma ने यही बोल दिया कि जोश है उनमें, अच्छे तरीके से वो प्रैक्टिस कर रहे हैं और लगातार उनके अंदर पॉजिटिविटी दिख रही है और इंटेंट अच्छा दिख रहा है, कॉन्फिडेंस जबरदस्त दिख रहा है। तो इससे कहीं ना कहीं दोस्तों एक हिंट मिल जाता है कि Rohit Sharma के साथ यशस्वी जायसवाल ही ओपन करते हुए आपको नजर आएंगे। साथ ही साथ उन्होंने वर्ल्ड कप के बारे में भी बोला है दोस्तों। World Cup 2023 में जो हार का सामना करना पड़ा था भारत को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ फाइनल में, तो कहीं ना कहीं उनसे ये भी पूछा गया कि वर्ल्ड कप के बारे में आप कैसे देखते हो। उन्होंने कहा देखो अब अब मूव ऑन करना पड़ेगा, आगे बढ़ना पड़ेगा। अब अगर आप वही चीज़ लेके चलते रहेंगे, वर्ल्ड कप हो चुका है खत्म और हार मिल गई, वो सब ठीक है, हम हार गए हैं, हमने लगातार अच्छा खेला लेकिन उसके बाद भी हमें हार मिली, पर लेकिन अब आपको मूव ऑन करना पड़ेगा और आगे बढ़ना ही मुझे लगता है सबसे बढ़िया चीज़ रहेगी। और अब जो मेन फोकस रहेगा उनका, उन्होंने कहा कि मेन मेरे लिए टेस्ट क्रिकेट है, test cricket is the pinnacle मेरे लिए। और साथ ही साथ उन्होंने बोला कि जैसे जैसे अब खेलते जाएंगे तो और बेहतर होते जाएंगे टेस्ट क्रिकेट में, और वही उन्होंने चीज़ पर सबसे ज़्यादा फोकस रखा है। और केएल राहुल के बारे में पूछा गया उन्होंने उनसे कि आप कैसे देख रहे हैं उस रोल को जो केएल राहुल अदा करने वाले हैं, स्पेशली स्पेशली टेस्ट क्रिकेट में विकेट कीपर बल्लेबाज का जो रोल अदा करने वाले हैं। तो Rohit Sharma ने ये बोला कि केएल राहुल जो है कहीं भी बल्लेबाजी कर सकते हैं, जैसे वो जैसा वो एक्सपीरियंस लेकर आ रहे हैं, कहीं भी आप उनको किसी रोल में डाल देंगे तो वो ढल जाएंगे। तो यही इंपॉर्टेंट चीज़ें बोली के एल राहुल के बारे में। फिलहाल आप क्या सोचते हैं कि जो Rohit Sharma ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जो उन्होंने बयान दिए कुछ कंडीशंस के बारे में, साउथ अफ्रीका की पिच के बारे में और लगातार के एल राहुल के बारे में और युवा जोश के बारे में, अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। फिलहाल अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही।